नमस्कार किसान भाइयों, आप सभी का हमारे YouTube channel dk Kheti ज्ञान में फिर से स्वागत है। किसान भाइयों, आज की वीडियो में बात करने वाले हैं धान की एक ऐसी वैरायटी जिसकी रोपाई यदि आप अपने खेत में करते हैं तो आप उसकी रोपाई जल्दी से कर करके जल्दी से उसकी कटाई करके गन्ने की फसल, गेहूं की फसल या फिर सरसों की फसल या फिर अन्य फसलों को लगा सकते हैं, जिससे आप अन्य फसल से भी आगे बुआई करके एक अच्छा उत्पादन ले सकते हैं। और किसान भाइयों, यह बहुत ही प्रसिद्ध और बहुत ही अच्छी वैरायटी भी है और इसमें आपको रोग बहुत कम देखने को मिलते हैं। तो यदि आप इसकी रोपाई करते हैं तो आपको एक बहुत ही अच्छा उत्पादन होने वाला है। साथियों, इस वैरायटी के बारे में आपको संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है। यह कब पक कर तैयार होती है, कब इसकी रोपाई की जाती है, बीज की मात्रा क्या होगी। साथियों, आप वीडियो को पूरा देखिएगा, वीडियो में आपको संपूर्ण जानकारी मिल जाएगी। और यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब अवश्य ही कर लीजिएगा, आपको हमारे चैनल पर खेती संबंधी सारी जानकारी मिल जाएगी। इसके बारे में जानते हैं किसान भाइयों, इस वैरायटी का नाम है pusa basmti 1847। यह बहुत ही जल्दी पक करके तैयार हो जाती है। इसकी रोपाई 15 जून से लेकर 25 जुलाई तक की जाती है। साथियों, यदि बीज की मात्रा की बात करें तो 5 किलोग्राम प्रति एकड़ इसमें आपको बीज की मात्रा लेनी होगी। इसके पौधे की जो हाइट होती है वह 110 सेंटीमीटर तक होती है। यह वैरायटी मात्र 115 से लेकर 120 दिन के मध्य में पक करके तैयार हो जाती है, जो कि बहुत ही ज़्यादा कम समय होता है। यदि किसान भाइयों, यदि आप धान की फसल काटने के बाद गेहूं, गन्ना, आलू या फिर अन्य फसलों की बुआई करते हैं तो आपको एक उससे भी आगे की बुआई कर करके एक अच्छा उत्पादन मिल सकता है। यदि इसके कल्ले की बात करें तो आपको इसमें 15 से लेकर 20 कल्ले देखने को मिल जाएंगे। साथियों, यदि रोग प्रतिरोधक क्षमता की बात करें तो किसी भी वैरायटी में रोग प्रतिरोधक क्षमता बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होती है। झुलसा रोग धान का सबसे बड़ा रोग है किसान भाइयों। आपको इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी रोग, झुलसा रोग देखने को नहीं मिलेगा, क्योंकि किसान भाइयों यह वैरायटी पूसा बासमती 1509 की अगेती वैरायटी है। मतलब पहले जो ओल्ड वैरायटी आती थी पूसा 1509, उसको रिप्लेस करके pusa basmti 1847 वैरायटी बनाई गई है। क्योंकि किसान भाइयों, यह सिर्फ इसीलिए बनाई गई है जिससे कि जल्दी समय में पक करके तैयार हो सके और रोगों की संख्या जो होती है वह भी कम हो सके। साथियों, जो pusa basmti 1509 चावल थे उसमें बहुत ही ज़्यादा रोग देखने को मिलते हैं, इसलिए 1847 इसको रिप्लेस करके बनाई गई। इसमें आपको किसी भी प्रकार का कोई रोग देखने को नहीं मिलेगा और यह कम समय में भी पक करके तैयार हो जाती है। साथियों, यदि इसकी कुछ खासियत की बात करें तो इसका दाना खाने में स्वादिष्ट लगता है। या जब आप इसके चावल की कुटाई करवाते हैं तो आपको देखने को मिलेगा कि आप इसके चावल टूटे हुए बिल्कुल भी नहीं दिखेंगे, साबुत चावल के दाने ही आपको इसमें देखने को मिलेंगे। यदि इसके कल्लों की बात करें तो आपको एक पौधे से 15 से 20 कल्ले देखने को मिल जाएगा।
तना मजबूत होने के कारण इसका पौधा आंधी तूफान हवा में भी नीचे नहीं गिरता है, और जिस कारण से आपको एक बहुत ही शानदार उत्पादन देखने को मिलता है। आप इस वैरायटी की रोपाई पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, उत्तराखंड, उड़ीसा, तेलंगाना इत्यादि राज्यों में कर सकते हैं। किसान भाइयों, इसके पौधे की जो हाइट होती है वह 110 सेंटीमीटर तक ऊंची हो सकती है। बहुत बड़ी संख्या में किसान भाई इस वैरायटी का चयन करते हैं क्योंकि इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी रोग देखने को नहीं मिलेगा। साथ ही जब भी आप किसी भी फसल की बुआई करते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण होती है उसकी लागत की। यदि लागत कम आती है और उत्पादन नॉर्मल भी निकलता है तब भी किसान भाइयों को बहुत ही अच्छा लगता है क्योंकि उनकी लागत कम आ रही है और उत्पादन बहुत ही अच्छा निकल रहा है। इसलिए साथियों, सबसे बड़ी बात आती है वह आती है रोगों की। आप उसी वैरायटी का चयन करें जिसमें कि रोग कम आती है, जिसमें लागत कम लगे, तो आपको ज़्यादा मुनाफा होगा। तो साथियों, यदि बात करें इसके ओवरऑल उत्पादन के बारे में, जो यह वैरायटी है pusa basmti 1847, इससे आप प्रति एकड़ 28 से लेकर 30 क्विंटल प्रति एकड़ तक उत्पादन निकाल सकते हैं। साथ ही यदि आप सही समय पर खाद का, सही समय पर पानी का या सही समय पर अन्य बातों का ध्यान रखते हैं तो निश्चित तौर पर दावे के साथ कह सकता हूँ कि आप अपनी धान की फसल से एक बहुत ही शानदार उत्पादन ले सकते हैं। तो किसान भाइयों, आज की वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको जानकारी अच्छी लगी होगी। यदि जानकारी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।